Hello friends, welcome to exam station, myself Pradeep. Friends, आज अपन वैदिक पीरियड के ऊपर क्वेश्चन करने जा रहे हैं। हम लोग पहले सिंधु घाटी सभ्यता के ऊपर क्वेश्चन कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा तो उसको देख लें, क्योंकि अगर आप सीरियल से वीडियो देखेंगे तो आपको याद करने में आसानी रहेगी। दोस्तों, आज अपन वैदिक पीरियड के क्वेश्चन करने जा रहे हैं। दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन था। दोस्तों, वैदिक लोग थे जो वैदिक काल में जो आर्य लोग आए थे, मैं दोस्तों बता दूँ, जो आर्य लोग आए थे वो वैदिक पीरियड पे ही आए थे, ठीक है दोस्तों। जो आर्य लोग आए थे ना, वो कौन, वो किस टाइम पे आए थे? वो लोग वैदिक पीरियड पे आए थे। तो आप लोग इसका याद रखना कि जो आर्य लोग थे वो वैदिक पीरियड पे आए थे और जो उनका प्रमुख भोजन था वो क्या था? दूध और इसके उत्पाद, मतलब जो और दूध से क्या बनता है, जैसे दूध से दही हो गया, घी हो गया इत्यादि से सब चीज़ें इनके भोजन थे। ऋग्वेद में दूध में यव मतलब जौ डालकर क्षीर, जो क्षीर मतलब जैसे छाछ बोलते हो, उसको लोग बना के पीना बहुत पसंद करते थे। और पनीर को भी उल्लेख दिया गया है, ठीक है। तो इसमें दूध और इसके उत्पाद आप ये याद रखिए, जो दूध से बनी हुई चीज़ें हैं वो सब चीज़ें इनका प्रमुख भोजन था, ठीक है दोस्तों। अब आइए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा अन्न मनुष्यों द्वारा सबसे पहले प्रयोग होने वाले में से है? दोस्तों, जो अन्न जिसे सबसे पहले लोगों ने प्रयोग किया वो कौन था? जौ, ठीक है, जिसको यौ भी बोलते हैं, ठीक है। दोस्तों, सबसे पहले यही प्रयोग होने वाला था और इसी के साथ छुपाए गए हैं, ठीक है। ये किसमें आया हुआ है? एसएससी में आया हुआ है। और <clears throat> दोस्तों, थर्ड नंबर क्वेश्चन है, वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग पहले किया गया था? जो धातु वैदिक काल के लोगों द्वारा प्रयोग की गई थी वो दोस्तों कौन सी धातु थी? तांबा था, ठीक है दोस्तों, क्या था? तांबा, ठीक है। तांबे का प्रयोग सबसे पहले इन्होंने किया है, ठीक है, ये इसका साक्ष्य मिला हुआ है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, वेद शब्द का अर्थ है। दोस्तों वेद मतलब क्या है यार? वेद मतलब वे, जो वे, जो वैदिक पीरियड बना है ना दोस्तों, तो वेद, वेद से ही बना है वैदिक। तो वेद का मतलब है ज्ञान। मैंने आपको एक अपने पिछले जिसमें बताया था वैदिक काल के बारे में, उस वीडियो में मैंने आपको दिखाया हुआ था कि एक गुरु जी थे, वो अपने जो, जो उनके छात्र थे वो उनको शिक्षा दे रहे थे। तो उस, उस फोटो से सबको सब कुछ क्लियर हो गया था कि कैसे किस चीज़ का नाम दिया गया, ठीक है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसको देख लें, आपको सारा पूरा डिटेल में नॉलेज हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या है, वेद ऑप्शन सही है। अब दोस्तों पांचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आर्य, आर्य पूर्वों के साथ अपने संबंधों में, अपने संघर्षों में सफल रहे क्योंकि <clears throat> दोस्तों जो मतलब उन्होंने संघर्ष किए वो क्यों सफल रहे? उन्होंने घोड़े द्वारा चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया। दोस्तों जो, जो लोग वो रथ चला रहे थे वो उनको चलाने का जो, जो उनको खींचता था उनके रथ को, वो घोड़े थे, ठीक है। कौन था? घोड़े। उनके रथों को खींचने के लिए घोड़े थे, इसलिए वो जो वो काम करते थे या कहीं युद्ध वगैरह करते थे छोटे मोटे तो वो घोड़ों से युद्ध करते थे दूसरे लोगों से तो वो इस हिसाब से सफल रहे थे। तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया? डी, उन्होंने घोड़ों द्वारा चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया, ठीक है। अब दोस्तों आगे देखते हैं, सिक्स नंबर क्वेश्चन है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, आर्य सभ्यता में मनुष्य के जीवन की आयु के आरोही क्रमानुसार निम्नलिखित चरणों में से कौन सा विकल्प सही है? तो दोस्तों ये थोड़ा क्वेश्चन वही है, रटने टाइप के क्वेश्चन है, तो आपको थोड़ा इसको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो दोस्तों ए नंबर क्वेश्चन सही है, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। दोस्तों हिंदू धर्म में, में मानव जीवन को चार अव्यवस्थाओं में विभाजित किया गया है। आश्रम व्यवस्था का प्रावधान किया गया है। हिंदू धर्मशास्त्र मनुष्य की आयु सौ वर्ष मानते हैं, ठीक है। जो हिंदू के धर्मशास्त्र हैं वो मनुष्य की आयु सौ साल मानते हैं तथा प्रत्येक आश्रम में पच्चीस पच्चीस वर्ष की अवधि निर्धारित करते हैं। मतलब चार ऑप्शन हो गए तो हर एक में पच्चीस पच्चीस साल की एक आयु मान ली गई, तो पच्चीस चौको सौ, ठीक है। तो हिंदू धर्म में सौ साल मानी गई है, जो हिंदुओं की आयु मानी गई, मतलब मनुष्यों की आयु मानी गई है वो सौ साल मानी गई है। दोस्तों सातवां नंबर क्वेश्चन है, आरंभिक वैदिक काल में पूर्ण व्यवस्था ओ सॉरी वर्ण व्यवस्था आधारित थी। दोस्तों जो वर्ण व्यवस्था मतलब जो वर्ण व्यवस्था मतलब आप ये समझ लीजिए कि वर्ण व्यवस्था मतलब मैं आपको समझाऊं यार वही हो गया, मतलब छोटा बड़ा एक हिसाब से आप ये समझ लो, ठीक है। तो वर्ण व्यवस्था किस पे थी? वो दोस्तों थी सी नंबर व्यवसाय पर, ठीक है। व्यवसाय किसके कितने छोटे बड़े हुआ करते थे उस हिसाब से ये उसमें आधारित थी, ठीक है। अब दोस्तों आठवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ऋग्वैदिक आर्य पशुचारी लोग थे, मतलब पशुचारी मतलब वो लोग पशु पालते थे। यह इस तत्व से पुष्ट होता है कि ऋग्वेद में अनेक गायें थी। दोस्तों जहाँ पे ऋषि मुनि थे वो लोग गाय पालते ही पालते थे, आपको पता होगा, ठीक है। अधिकांश युद्ध गायों के लिए लड़े गए। दोस्तों जैसे सपोज करो किसी ने गाय को काट दिया, मतलब नॉनवेज के बनाने के हिसाब से, और या फिर किसी ने गायों को कुछ में दूसरा कुछ शब्द बोल दिए, उल्टे सीधे शब्द, कुछ अलग अलग टाइप के लोग थे उस टाइम पे, आ रही थोड़ी ना, और सारे बहुत सारे लोग थे, तो एक दूसरे से उनकी आपस में भिड़ंत होती रहती थी। और पुरोहित, जो पुरोहित थे मतलब जो मठ होते थे उनके जो मेन लीडर थे वो पुरोहित थे, ठीक है। तो पुरोहित को जो उपहार दिया जाता था वो दोस्तों गायें, जो गाय जैसे सपोज करो आपको पुरोहित तो कुछ प्रधान था उस टाइप का, एक मतलब सरपंच था, ठीक है। सरपंच को आप कुछ उपहार दोगे तो क्या दोगे? गाय दोगे, ठीक है। तो दोस्तों उपयुक्त सभी, डी नंबर ऑप्शन सही है, ठीक है। दोस्तों नौवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, आर्यों को एक जाति कहने वाला पहला यूरोपीय कौन था? दोस्तों कौन था? मैक्स मूलर, ठीक है। कौन था? मैक्स मूलर। इसी ने सबसे पहले कहा था कि जो आर्य हैं वो सब एक जाति के हैं। आर्यन जनजातियों की प्राचीनतम बस्ती कहाँ है? दोस्तों आपको पता होगा, मैंने डिटेल में सब कुछ बताया हुआ है। क्या है? सप्त सिंधु, ठीक है।
सप्त सिंधु। दोस्तों ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी जनजातीय सभा सामान्य रूप से जनजातीय सरदार मुखिया के चुनाव में शामिल होती थी? दोस्तों क्या बोलते थे उसको? समिति। क्या बोलते थे? समिति। ठीक है, समिति बोलते थे। समिति मतलब क्या होगा? एक तरीके से समूह। ठीक है, समिति मतलब जैसे कुछ लोगों की समिति थी, तो दस लोगों की समिति हो गई, पंद्रह लोगों की समिति हो गई, लेकिन सभा का मतलब क्या हो गया? सभा का मतलब हो गया कि वो वो नंबर्स की कोई काउंटिंग ना हो, बस एक थोड़ा अनुमान हो कि हाँ ये लोग इतने हो सकते हैं। ठीक है, तो इसका क्या है? समिति सही है। दोस्तों अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूलते थे, जो कर लेते थे, उसे क्या कहते थे? दोस्तों उस कर को कहते थे बलि। क्या कहते थे? बलि। ठीक है, तो दोस्तों आज के इस सेशन में इतने ही क्वेश्चन है, इतने ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये जो जो भी क्वेश्चन है सारे सारे पास्ट ईयर क्वेश्चन है, किसी न किसी परीक्षाओं में आए हैं। आप चेक कर सकते हैं, किसी भी किताब से उठा के किसी भी गूगल कर, कर सकते हैं, सारे सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। दोस्तों अगली वीडियो अब हमारी आएगी बौद्ध धर्म या जैन धर्म के ऊपर। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो भूलें ही मत। दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग। चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, जब तक के लिए good bye. Okay, thank you.